हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय जगन्नाथ। कैसे हो आप सब? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। इन टुडेज वीडियो मैं आपके लिए लेके आई हूँ IKEA का कुछ ऐसे PRODUCTS जो आप डे टू डे लाइफ में यूज़ कर सकते हो एंड बहुत USEFUL PRODUCTS है। IKEA में बहुत सस्ते में मिल जाता है, ज़्यादा उसका प्राइस नहीं रहता है। एंड uh, मैं ये PRODUCTS घर में यूज़ कर रही हूँ तो सोची कि इसका एक वीडियो बनाऊँ एंड आपके लिए लेके आऊँ। बहुत सारे लोगों को इस PRODUCT के बारे में पता होगा एंड कुछ लोगों को पता भी नहीं होगा, तो जिनको पता नहीं है तो ये वीडियो आपके लिए ज़रूर है। आप ये वीडियो फर्स्ट टू लास्ट तक देखिए एंड ये बहुत USEFUL वीडियो है। होप आप सभी को ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। तो चलिए आज आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
पहली PRODUCTS जो मैं दिखा रही हूँ ये है एक IKEA का लॉन्ड्री बैग। इसका प्राइस है ओनली फाइव दिरहम। इस इस पैकेट में दो बैग आता है, एक बड़ा बैग एक छोटा बैग। तो दोनों का साइज़ भी बहुत अच्छा है लॉन्ड्री बैग के लिए, लॉन्ड्री वॉशिंग मशीन के लिए। एंड हमेशा हम लोग प्रॉब्लम फेस करते हैं कि कैसे हमारा इनर वेयर वगैरह वॉशिंग मशीन में डालें, और डालते हैं तो ऐसे ओपनली तो वो क्या ख़राब हो जाता है, इस उसका जो इलास्टिक वगैरह होता है वो ख़राब हो जाता है। तो ये लॉन्ड्री बैग बहुत अच्छा है। आप इसमें आपके ब्रास वगैरह नहीं तो आपकी रबर बैंड्स हो, सॉक्स हो, अंडर पैंट्स हो, आप इसमें डाल के आप आराम से साफ़ कर सकते हैं। ये बहुत ही USEFUL बैग है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसे मैं यूज़ करती हूँ। तो ऐसे आप आपके जो इनर्स वेयर हो या अंडर पैंट्स हो या सॉक्स हो या रबर बैंड्स हो, ऐसे ऐसे बैग में डाल दीजिए अच्छे से एंड इसको अच्छे से लॉक कर दीजिए। तो लॉक करने के बाद आप जो नॉर्मल आप कपड़ा धोते हो वॉशिंग मशीन में, उसी के साथ ही आप ये वॉशिंग मशीन में डाल सकते हो। उसी के साथ ही अलग धोने के कोई ज़रूरत नहीं है, उसी के साथ आप डालो डाल दोगे तो ये अच्छे से साफ़ हो जाता है और आपको हाथ से धोने का धोने को नहीं पड़ेगा। मैं पहले मैं भी हाथ से धोती थी, बट जब से मैं ये हाँ लॉन्ड्री बैग ली हूँ ये बहुत ईजी हो गया है मेरे लिए। ऐसे में सारा रबर बैंड हो या इनर वेयर हो, ऐसे डाल के मैं साफ़ करती हूँ। एंड ऐसे टाइप के बैग्स पे बैग्स भी अमेज़न में मिल जाता है। सेम नहीं होगा बट हाँ ऐसे लॉन्ड्री बैग आप सर्च लगाओगे तो आपको मिल जाएगा अमेज़न में। आप अमेज़न से भी बाय कर सकते हो।
नेक्स्ट जो PRODUCT है ये है एक सीलिंग क्लिप। इसमें छोटे छोटे ट्वेंटी क्लिप्स आते हैं एंड बड़े टेन क्लिप्स आते हैं। एंड इसका प्राइस IKEA में रहता है सेवन एटी। तो इसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। कभी कभार ये ऑफ़र में और सस्ता मिल सकता है। एंड ये जो सीलिंग क्लिप्स है ये बहुत USEFUL चीज़ है। जैसे कि घर में बच्चे होते हैं तो वो बहुत सारे चिप्स वगैरह हो, स्नैक्स का पैकेट ऐसे ही ले आते हैं एंड थोड़ा सा ही खा के कहीं पे रख देते हैं, तो हम लोग वो ख़राब हो जाता है, नेक्स्ट टाइम वो खाने लायक नहीं रहता है। तो उसको ये से पॉसिबल भी नहीं है कि एक एक डब्बा करके रखो, क्योंकि बहुत सारे चिप्स का पैकेट ऐसे रह जाता है एंड उसको हम लोग मिक्स करके एक डब्बे में भी नहीं रख सकते हैं। तो ऐसे आप ऐसे वो कवर को ऐसे अच्छे से फोल्ड कर दीजिए एंड अच्छे से फोल्ड करने के बाद ये क्लिप लगा के आप स्टोर कर सकते हो। एंड ये एयर टाइट होके रहता है एंड बहुत दिन तक ये आप स्टोर कर सकते हो एंड नेक्स्ट टाइम यूज़ भी कर सकते हो। इस जैसे कि आपका फूड ख़राब ना हो, आप रीयूज़ भी कर सकते हो। एंड ये जो बचे हुए क्लिप्स है उसको आप एक जिप लॉक में स्टोर कर सकते हैं एंड उसी को आप जहाँ पे स्नैक्स रखते हो वहीं पे रख दीजिए, जैसे कि बच्चे इसको फ्रिक्वेंटली यूज़ कर सके। हमारा नेक्स्ट PRODUCT है ये ग्लास बास। ये मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। ये बहुत सस्ते में IKEA में मिल जाता है। ये बड़ा वाला बास जो है वो मुझे फाइव दिरहम में मिली थी ऑफ़र में। एंड जो और पतले वाला जो ग्लास बास है ये मुझे सेवन दिरहम में मिला था। तो ये मैंने बहुत सारा लेके आ गई हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारे मनी प्लांट का ऐसे टुकड़ा पड़ा था और मैं वो वाटर जग जूस ग्लास में मैंने रखी थी, तो इसके लिए मुझे चाहिए था तो मैं ले आई थी। एंड ये बहुत सुंदर दिखता है। आपके पास ऐसे मनी प्लांट्स हो तो आप ऐसे आराम से सजा सकते हो, बहुत सुंदर दिखता है। एंड ये आप कहीं पे भी रख सकते हो, KITCHEN में हो, फ्रिज के ऊपर हो, रख सकते हो। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। एंड एक एक ही मैं इसमें लगा रही हूँ। एंड ये आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कुछ भी फ्लावर, आर्टिफिशियल फ्लावर भी ऐसे करके आप डाइनिंग टेबल में भी लगा सकते हो।
नेक्स्ट PRODUCT जो है ये है एक ऑयल विनेगर सेट एंड ये 1980 में मिलता है IKEA में। एंड ये मैंने पहले देखा था बट नहीं लिया था, बट सेकंड टाइम मैं गई थी तो उठा के लेके आ गई थी। तो मुझे ये ऑयल बॉटल बहुत पसंद आया। इसका एक स्टैंड रहता है एंड दो ऑयल बॉटल रहता है, ग्लास का है ये। एंड इसका जो स्टैंड है, जो स्टैंड उसके साथ आया है, ये बहुत अच्छा है। उसके नीचे ऐसे प्ले स्टील का ऐसे लगा हुआ है, जैसे कि ऑयल हम नीचे लग जाता है कई बार हम लोग जब काउंटर टॉप में रखते हैं तो वो ऑयली ऑयली हो जाता है। तो ये अच्छा है कि इसके नीचे एक ट्रे जैसा दिया है एंड मिडिल में एक पार्टीशन दिया है, जैसे कि बॉटल दोनों ऐसे दोनों को हीट ना करे। तो ये एक अच्छा चीज़ है। एंड इसमें आप दो टाइप का ऑयल रख सकते हो। तो मुझे ये जब आप यूज़ करते हो तो बहुत स्मूथ यूज़ होता है, वो मुझे बहुत पसंद आया। आप जब निकालते हो यूज़ करने के टाइम बहुत स्मूथली ये बॉटल से निकलता है। तो मैं यहाँ पे सनफ्लावर ऑयल एक में रख रही हूँ एंड दूसरे में मैं मस्टर्ड ऑयल रख रही हूँ। आप चाहो तो विनेगर भी रख सकते हो, ऑयल रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे दो टाइप का ऑयल ही रख रही हूँ क्योंकि ऑयल मैं यूज़ करती हूँ मस्टर्ड ऑयल किसी किसी डिशेस में एंड किसी किसी डिशेस में सनफ्लावर ऑयल भी यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे मैं रख दी हूँ ऑयल। नेक्स्ट IKEA PRODUCT जो है हमारा ये है एक वाइट ट्रे। ये बहुत ही सुंदर वाइट ट्रे है एंड इसका प्राइस 19 दिरहम में IKEA में मिल जाता है। एंड चलिए मैं दिखाती हूँ ये कैसे मैं यूज़ कर रही हूँ। आप बहुत तरह तरह टाइप आप इस, इसको यूज़ कर सकते हो डेकोरेशन के लिए, बट मैं इसको KITCHEN काउंटर के ऊपर ही रख रही हूँ। एंड उसके ऊपर मैं रख रही हूँ ये स्पून स्टैंड। तो ये स्पून स्टैंड भी मैं ली थी IKEA से ही एंड इसका प्राइस वही टेन और ट्वेल्व दिरहम था। एंड सेम जो मैं ली थी वो ऑयल बॉटल मैं यहाँ पे रख रही हूँ, देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। एंड यहाँ पे मैं रख रही हूँ जो ग्लास बेस में बास ली थी उसमें मनी प्लांट लगा के मैं यहाँ पे रख रही हूँ। तो देखिए कितना अच्छा एक लुक क्रिएट हुआ, बहुत सुंदर दिख रहा है ऐसे KITCHEN काउंटर में। आप बहुत तरह इसे यूज़ कर सकते हो। एंड नेक्स्ट जो PRODUCT है ये है एक लैम्प, वाइट लैम्प। एंड ये देखिए बहुत सुंदर सा लैम्प है, मैं IKEA से ली थी। बहुत टाइप का मिल जाता है IKEA में लैम्प, बट मुझे स्पेशली ये वाला थोड़ा ज़्यादा पसंद आया आया तो मैं ये लेके आई थी। उसके साइड में फ्लावर्स वगैरह का थोड़ा हुआ है, तो पेंट हुआ है, तो ये मुझे पसंद आया तो ये मैं लेके आई थी। एंड ये ओपन इजीली हो जाता है, उसका जो डोर है मैग्नेटिक डोर है।
तो इसको आप हैंग भी कर सकते हो एंड कहीं पे नीचे भी रख सकते हो। एंड यहाँ पे मैं हमारा जो एंट्री टेबल एक रखी हूँ वहाँ पे डेकोरेट कर रही हूँ। सेम जो बास ली थी मैंने उसमें मनी प्लांट लगा के देखिए कितना सुंदर दिख रहा है यहाँ पे, वहाँ पे मैं ये रख रही हूँ। एंड ये हैंड पेंटेड पॉट था मेरे पास, यहाँ पे रख रही हूँ। एंड यहाँ पे मैं रख दूँगी ये लैम्प। एंड देखिए कितना सुंदर लुक क्रिएट हुआ ये लैम्प से। एंड यहाँ इसके अंदर आप कैंडल वगैरह लगा के इसे रख सकते हो तो बहुत सुंदर दिखता है। एंड ये देखिए मेरा एंट्री है, बहुत सुंदर दिख रहा है। नेक्स्ट जो PRODUCT है हमारा ये एक सेल्फ है, काउंटर टॉप में आप इसको रख सकते हो, नहीं तो कैबिनेट अंदर इसको रख सकते हो। बट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ काउंटर टॉप के ऊपर। एंड मैं ये तीन तरह में यूज़ करने वाली हूँ, आप जो आपको पसंद है वो आप ट्राई कर सकते हो। तो इसका प्राइस है ओनली ट्वेल्व दिरहम। तो चलिए दिखाती हूँ। मैं यहाँ पे रख रही हूँ एक स्पून स्टैंड, कटलेरी स्टैंड यहाँ पे रख रही हूँ। एंड यहाँ पे एक ऑयल का बॉटल या टी केन रख रही हूँ एंड दो प्लांट रख रही हूँ। एंड ये देखिए उसका लुक, ये से आप एंड ये बहुत स्पेस सेविंग है, आप नीचे KITCHEN में और कुछ सामान भी रख सकते हो। एंड यहाँ पे मैं रख रही हूँ ग्लासवेयर, जैसे बहुत टाइप का मेरे पास ग्लास है तो मैं यहाँ पे सजा के रख रही हूँ काउंटर टॉप में। आप नीचे भी बहुत सारा सामान इसमें रख सकते हो, तो ये ऊपर एक स्टैंड हो जाता है तो आपको स्पेस ज़्यादा मिल जाता है। एंड ये देखिए इसका लुक। एंड नेक्स्ट जो मैं ट्राई करूँगी, मैं ऐसे ट्रेस ले ली हूँ, तो दो दो वाला ट्रे मैं यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें मैं ओनियन गार्लिक एंड दूसरे में मैं पोटैटो रख रही हूँ। एंड इसके ये कवर के साथ आता है, ये मैं HOME बॉक्स से ली थी ये जो ट्रे है। आप चाहो तो ऐसे ट्रेस लेके इसको ऊपर रख सकते हो। एंड यहाँ पे मैं दो प्लांट्स रख रही हूँ। ये देखिए इसका फाइनल लुक। तो ये बहुत अच्छा एक सेल्फ है, आप आराम से घर में सजा सकते हैं। एंड ये काउंटर टॉप में बहुत सुंदर दिखता है एंड स्पेस भी आपके लिए नीचे यूज़ कर सकते हो आप उसको।
हमारा जो नेक्स्ट PRODUCT है ये एक ब्रूम एंड डस्ट पैन है। ये थर्टी फाइव दिरहम में IKEA में मिलता है। एंड ये बहुत USEFUL आइटम एक है, आप झुक के इसको क्लीन करने का ज़रूरत नहीं है। इसके साथ एक ब्रश भी आता है तो आराम से ये अच्छे से क्लीन होता है। एंड हेयर वगैरह भी अच्छे से यहाँ पे एक जैसे कोम जैसा दिया है तो वहाँ से आप हेयर भी क्लीन कर कर सकते हो, तो झुकने का कोई ज़रूरत नहीं है। एंड ये बहुत कम जगह लेती है स्टोर के लिए, तो ये बहुत एक अच्छा चीज़ है, मैं आपको रिकमेंड करूँगी, ये आप, आप यूज़ कीजिए।
एंड नेक्स्ट जो PRODUCT है ये है एक मोबाइल स्टैंड वुडन का एंड ये पाँच दिरहम में IKEA में मिलता है एंड बहुत ही USEFUL चीज़ है इस ये। एंड आप KITCHEN में हो, जब मम्मी के साथ मैं बात करती हूँ तो ये मुझे बहुत हेल्प होता है, ये इसे स्टैंड में रख के काम करती रहती हूँ एंड मम्मी से बात करती रहती हूँ या किसी से भी बात करना चाहते हो ऐसे कहीं पे भी रख के स्टैंड ऐसे रख के बात कर सकते हो या बच्चे ऐसे देख सकते हैं कुछ कार्टून वगैरह ऐसे रख के। तो ये दो टाइप साइज़ आता है दोनों साइड में, एक साइड थोड़ा पतला रहता है और एक साइड थोड़ा मोटा रहता है। एंड एक पतला साइड में मैं इलेवन प्रो मैक्स यूज़ कर रही थी तो आराम से जाता है वो साइज़। एंड दूसरे साइड में मैं यूज़ कर रही हूँ ये आईफोन का ट्वेल्व प्रो मैक्स, ये साइज़ भी आराम से जाता है। तो दो पतला हो या थोड़ा वाइड वाला जो मोबाइल्स होता है ये आराम से इसमें फिट होता है, तो ये आराम से आप बाई कर सकते हो IKEA से। हमारा जो नेक्स्ट PRODUCT है ये है एक ड्रॉयर मैट। इसका साइज़ है 50 सेंटीमीटर बाई 150 सेंटीमीटर एंड इसका प्राइस है सेवनटीन एटी इन IKEA. एंड ये बहुत ही एक USEFUL चीज़ है। आप इसको आप आपके ड्रॉयर में या सेल्फ में यूज़ कर सकते हो। इसका मेजरमेंट लेके इसको कट करके अच्छे से इसको ऐसे बोथ साइड सेलो टेप से नीचे से आप चिपका दोगे तो ये स्लिप भी नहीं होता और थोड़ा साइज ऐसे ऊपर नीचे होके रहता है। तो ये बहुत अच्छा है कि आप एक सेलो टेप लेके उसको चिपका दे जो सेल्फ है तो ये आराम से चिपक जाता है। एंड ये एंटी स्लिपरी मैट है, ये बहुत अच्छा है। तो इस पर आप स्नैक्स वगैरह हो, ग्लास आइटम हो, कुछ भी रख सकते हो, ये बहुत अच्छा रहता है। होप आज की वीडियो आपके लिए बहुत USEFUL रहेगा। आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। एंड आज के लिए रहती हूँ, फिर मिलते हैं और एक नया वीडियो के लिए के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय जगन्नाथ।